राइट्स बंधु की ऐसी टेक्नोलॉजी जो इंसान को एक देश से दूसरे देश में आसानी से आने जाने में मदद करती है, जिसे हम विमान कहते हैं। क्या आपको पता है आप हिमालय की पहाड़ी के ऊपर से कभी भी विमान में उड़ान नहीं भर सकते, लेकिन ऐसा क्यों होता है? दरअसल आपने बचपन में स्कूल की किताबों में पढ़ा रखा होगा कि हिमालय देश का मुकुट है। हम टीवी और सोशल मीडिया पर भी इसकी खूबसूरती भारी देखते हैं, लेकिन क्या आपको पता है आप चाह कर भी इसके ऊपर से विमान में बैठ के उड़ान नहीं कर सकते। दरअसल हिमालय के ऊपर से किसी भी यात्री विमान के लिए कोई भी रूट निर्धारित नहीं किया गया है। इसका पहला कारण है मौसम। हिमालय का मौसम काफ़ी ख़राब रहता है और लगातार बदलता रहता है, जो विमान की उड़ानों के लिए अनुकूल नहीं रहता। यह मौसम विमानों के हानिकारक हो सकता है। यात्री विमान में लोगों के हिसाब से एयर प्रेशर सेट किया जाता है, लेकिन हिमालय में हवा की असामान्य स्थितियों को देखते हुए वह बिल्कुल नुकसानदायी हो सकता है। इसका दूसरा महत्वपूर्ण कारण है हिमालय की ऊंचाई। हिमालय की ऊंचाई तेईस हज़ार फीट है। यदि हवाई जहाज़ औसतन तीस से पच्चीस हज़ार फीट से उड़ान भरते, लेकिन हिमालय की ऊंचाई विमानों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। दरअसल आपात स्थिति के लिए विमान में बीस से पच्चीस मिनट का ऑक्सीजन ही शेष होता है। आपात स्थिति में जहाज़ की आठ से दस हज़ार फीट पर उड़ान भरनी होती है ताकि लोगों को सांस लेने में दिक्कत ना हो, लेकिन हिमालय में बीस से पच्चीस मिनट से समय में तीस से पच्चीस हज़ार फीट से दस से आठ हज़ार फीट पर आना बिल्कुल संभव नहीं है। इसका एक और महत्वपूर्ण कारण है नेविगेशन। विमान के पायलट के लिए नेविगेशन बहुत बड़ी भूमिका साबित करता है। हिमालय के इलाकों की एक और दिक्कत है, यहाँ नेविगेशन की उचित सुविधा मौजूद नहीं है। ऐसे में आपात स्थिति में विमान एयर कंट्रोल से संपर्क नहीं कर सकते। इसके अलावा इमरजेंसी लैंडिंग के लिए आसपास एयरपोर्ट भी नहीं है। इस वजह से हिमालय के ऊपर से कभी भी कोई भी यात्री विमान उड़ान नहीं भरता। तो अब आप यह जान गए होंगे कि हिमालय के ऊपर से आखिरकार विमानों की उड़ानों में क्यों दिक्कत आती है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।